कोरोना वायरस से जहां पूरी दुनिया अभी भी जूझ रही है, वहीं अब राहत भरी खबर आई है कि जल्द ही कोरोना को निपटाने के लिए वैक्सीन मिल सकता है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ब्रिटेन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की कोरोना वायरस वैक्सीन का ट्रायल आखिरी चरण में है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन आज से सिर्फ बयालीस दिन बाद यानी छः हफ्ते में तैयार हो सकती है। वैक्सीन पर काम लगभग पूरा होने में है। वैक्सीन को वैज्ञानिकों की ओर से मंजूरी मिलने के बाद जल्द ही वैक्सीन लोगों को मिलने लगेगी। यही नहीं, इस वैक्सीन के पास होने के बाद इसके बाद लाखों डोज तैयार करने की ज़रूरत होगी, जिसके लिए उत्पादन की सुविधा कंपनी ने तैयार कर ली है। कोरोना वायरस के हालातों पर नज़र डालें तो इस समय दुनिया भर में कोरोना का कहर जारी है। नहीं, भारत में कोरोना की तबाही थम नहीं रही है। भारत में कोरोना से करीब सत्तर से पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा मामले रोज़ाना आ रहे हैं। रविवार को अब तक के सबसे ज़्यादा मामले सामने आए। रविवार को भारत में अठहत्तर हज़ार मामले सामने आए। ऐसे में कोरोना वैक्सीन का जल्द से जल्द लोगों तक पहुंचना अब ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.